आपने सुनी हमारे राष्ट्रगान की धुन ऐसी धुन जिसको सुनकर हमारा सीना चोड़ा हो जाता है और जिसके सम्मान में हम खुद बखुद अपनी जगे से खड़े हो जाते हैं हम सभी यह जानते हैं कि राष्ट्रगान के रचियता गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर हैं लेकिन शायद बहुत कम लोगों को यहाँ पता होगा कि जिस संगीतकार ने राष्ट्रगान की धुन तयार की थी उनका संबंद उत्राखंड और हिमाचल परदेश्य था कहीं पर आपको यहाँ पढ़ने को मिल जाएगा कि राष्ट्रगान की धुन भी गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने ही तयार की थी लेकिन यहाँ सही नहीं है राष्ट्रगान की धुन के रचियता थे कैप्टन राम सिंग ठाकुर गसेरी में आज हम आपको कैप्टन राम सिंग ठाकुर के बारे में ही बताएंगे कि किस तरह से वा संगीत से जुड़े और किन परिस्तितियों में उन्होंने राष्ट्रगान की धुन तैयार की थी पहले यह जान लेते हैं कि कैप्टन राम सिंग ठाकुर का संबंद पहाड के किन छेत्रों से था कैप्टन राम सिंग ठाकुर का जन्म 15 अगस्त 1914 को हिमाचल परदेश के खनियारा गाउं में हुआ था खनियारा गाउं धर्मशाला से लगवग साथ किलोमीटर दूर है वह उस ठकुरी परिवार से संबंद रखते थे जिसने कि नेपाल पर राज किया था कैप्टन राम सिंग ठाकुर मूल रूप से उत्तरा खंड के पित्थोरागड जिल्ले के मुना कोट गाउं के रहने वाले थे उनके दादा जी का नाम जमनी चंद था जो अठारसो नब्य में हिमाचल परदेश में जाकर बस गए थे कैप्टन राम सिंग ठाकुर का बचपन से ही संगीत से लगाव था उनके दादा जमनी चंद और नाना नत्थू चंद ने उन्हें संगीत के परति प्रेरित किया लेकिन उनके पिता हवलदार दलीव सिंग चाते थे कि राम सिंग सेना में भरती हो पिता की आज्या का पालन करते हुए राम सिंग किशोरा वस्ता में ही सेकिन गोर्खा राइफल के बैंड में भरती हो गए थे सेना में रहते हुए ही उन्होंने विर्टिस संगीतकार हटसन और डेनिस से ब्रास बैंड, स्ट्रिंग बैंड और डान्स बैंड वजाना सीखा कैप्टन रोज ने उन्हें वाइलिन बजानी सिखाई इस बीच दूसरे विश्य युद्ध के दौरान कैप्टन राम सिंग को पर्मोशन मिला और वह कमपनी हवालदार मेजर बन गए उन्हें 1941 में सिंगापुर और मलाया भेज दिया गया दिसंबर 1941 में जापान ने मलाया थाइलेंड सीमा पर आक्रमन किया और लगभग 200 भारतिय सैनिकों को गृफतार कर दिया इनमें कैप्टन राम सिंग भी शामिल थे यही सैनिक बाद में जापान में आजाद हिंद फाउज यानि आई एन ए में शामिल हो गए थे यही से शुरुआत हुई थी भारतिय राष्ट गान और उसकी धुन की नेताजी सुवाश चंद्र बोस को जब पता चला कि कैप्टन राम सिंग ठाकुर भहुत अच्छे संगीत कार हैं तो उन्होंने कैप्टन राम सिंग ठाकुर को कौमी तराना की धुन तयार करने का जिम्मा सौफ दिया गुरुदेव रविंद्र नाथ टैगोर के बांगला भाषा में लिखे गए गीत को आजाद हिंद फाउज ने अपना कौमी तराना बनाया लेकिन नेता जी ने राष्ट्रिय एक्ता को ध्यान में रखते हुए इसे हिंदी में अनुवाद कराने के लिए कहा कौमी तराना का हिंदी में अनुवाद कैप्टन आविद अली हुसैन ने किया जो वर्तमान समय के राष्ट्रगान जन गन मन से थोड़ा भिन था कैप्टन राम सिंग ने इसी गीत की धुन तयार की थी जिसे बाद में राष्टगान की धुन के रूप में भी अपना लिया गया था नेताजी सुभाष चंद्र वोस ने तब कैप्टन राम सिंग से कहा था कौमी तराना की धुन इतनी दमदार और प्रेरणा दाई होनी चाहिए कि जब इसे आजाद हिंद फौज के साइनिक प्रस्तुत करें तो इससे न केवल साइनिकों बलकि लाखों भारतियों की आत्मा भ राष्ट्र फ्रेम जाग उठता है इस कौमी तराना को पहली बार 1943 में सिंगापुर में गाया गया था बाद में राष्ट्रगान में बदलाव हुआ लेकिन उसकी धुन नहीं बदली गई राष्ट्रगान की धुन आज भी वही है जिसे कैप्टन राम सिंग ठाकुर ने त तैयार किया था आपने एक और गीत सुना होगा कदम कदम बढ़ाये जा खुशी के गीत गाये जा यह जिन्दगी है कौम की तो कौम पे लुटाये जा इस गीत को कैप्टन राम सिंग ठाकुर ने लिखा भी है और संगीत बद्ध भी किया है आजाद हिंद फाउस से जुड़े सबी गीतों को कैप्टन राम सिंग ठाकुर ने ही संगीत दिया था इनमें मुस्ताक अहमत का गीत कौमी तिरंगा जंडा उंचा रहे जहां में मुम्ताज हुसेन का सुबाश जी सुबाश जी वो जाने हिंद आ गए है नाज जिस पे हिंद को वो जाने हिंद आ गए और कल्यान सिंग हजारत का हिंद सिपाई जैसे गीत भी शामिल हैं कैप्टन राम सिंग ठाकुर का गीत कदम कदम बढ़ाय जा खुशी के गीत गाय जा ये जिन्दगी है काउम की तु काऊम पे लुटाये जा उस समय इतना लोग प्रिय हो गया था कि अंग्रेज सरकार ने 1945 में इस पर पर्तिबंध ही लगा दिया इस गीत पर से पर्तिबंध भारत के स्वतंत्र होने के बाद 39 अगस्त 1947 को हटा था भारत को स्वतंत्रता मिलने के बाद पहले पर्धान मंत्री पंडित जवाहरलाल नहरू ने जब लाल किले पर तिरंगा फैराया था तो तब कैप्टन राम सिंग ठाकुर और उनकी आरकेश्ट्रा टीम को आजाद हिंद फोज का कौमी तराना की धुन बजाने के लिए विशेश रूप से आमंतरित किया गया था इससे पहले कैप्टन राम सिंग ठाकुर और उनके साथियों ने महात्मा गांदी जी और सरदार पटेल जी के सामने भी कौमी तराना की धुन बजाई थी कैप्टन राम सिंग ठाकुर ने लगभग 30 राष्ट्रिय गीतों को संगीत दिया था उन्होंने कुछ पहाड़ी गानों का भी संगीत तयार किया जिनमे नैनी ताला नैनी ताला घूमी आयो रहला भी शामिल है उन्होंने अपने जीवन का काफी समय लखनव और नैनी ताल में बिताया था कैप्टन राम सिंग ठाकुर का 15 अप्रेल 2002 को निधन हुआ था उन्हें आजीवन वह सम्मान नहीं मिला जिसके वह वास्तवी खगदार थे गसेरी टीम की तरफ से इस राष्ट प्रेमी संगीत कार को शत शत नमन वह स्लेक्नवेट होगी तर नहीं समय प्र Feed